स्वागत है आप सबका फिर से मेरे चैनल पर, जिसका नाम है T A G Tally account G S T. दोस्तों, यदि आप ये चाहते हैं कि टैली प्राइम सॉफ्टवेयर में जब आप वाउचर एंट्री करने जाएं तो उस वाउचर एंट्री में जब भी C G S T, S G S T tax calculate होना हो, अपने आप C G S T, S G S T tax के लेजर लग कर आ जाए, हमें नहीं लगाने पड़े और अपने आप उस पर 100% सही C G S T, S G S T tax calculate भी हो जाए। इसी तरह से कोई वाउचर एंट्री आप कर रहे हैं और उस वाउचर एंट्री में यदि IGST का लेजर लगाना है तो अपने आप IGST का लेजर लगकर आ जाए और उस पर IGST टैक्स ऑटोमेटिक 100% सही कैलकुलेट हो जाए, तो आप ऐसा कर सकते हैं। ये जो आपको थंबनेल दिख रहा है, ये मेरे चैनल की वीडियो का थंबनेल है। इस वीडियो को देखकर आप ये सीख सकते हैं। तो वीडियो जो आप अभी देख रहे हैं, इसके डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा इस वीडियो की, उस पर क्लिक करके आप इस वीडियो को देख सकते हैं और सीख सकते हैं कि किस तरह से जब आप एंट्री करने जाएं तो वहां पर यदि C G S T, S G S T tax calculate होना है तो अपने आप कैलकुलेट हो जाए, IGST टैक्स कैलकुलेट होना है अपने आप कैलकुलेट हो जाए, आपको कुछ नहीं करना पड़े। आज की वीडियो में हम क्या सीखेंगे चलिए जानते हैं। इसके लिए दोस्तों मैंने वाउचर्स को सिलेक्ट किया और एंटर प्रेस कर दिया, हम आ गए वाउचर एंट्री में। यहाँ पर मैं जिसको सेल करने जा रहा हूँ वो मैं यहाँ पर लेजर डाल देता हूँ, दीपक ट्रेडर्स को मैं सेल करने जा रहा हूँ। नेम ऑफ आइटम में जो भी आइटम है वो सेल करने जा रहा हूँ, तो वो नेम ऑफ आइटम में आप इस तरह से जितने भी आइटम डालते हैं आप डाल सकते हैं, ठीक है ना। और इसका अमाउंट है वो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ, ठीक है ना। अब इसके बाद क्या है कि दीपक ट्रेडर्स हमारी स्टेट के हैं, तो यहाँ पर मैं CGST और SGST टैक्स कैलकुलेट कराऊंगा, ठीक है ना। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या है कि इसकी जो लास्ट वैल्यू है, जिसको कि हम इनवॉइस वैल्यू बोलते हैं, वो है तिरपन हज़ार छः सौ तीन रुपये बीस पैसे। अब ये जो बीस पैसे ये हमको हटाने होंगे, क्योंकि ये बीस पैसे ना तो देने में आएंगे ना लेने में आएंगे और देखने में भी अच्छे नहीं लगेंगे, तो ये बीस पैसे हमको हटाने हैं। अब इसका तरीका ये है कि हम यहाँ से इसको राउंडिंग कर दें और राउंडिंग करने पर बीस पैसे हटा दें, या फिर इसमें अस्सी पैसे ऐड करके इसको एक रुपया बना दें, है ना। तो इसके लिए क्या करते हैं दोस्तों, यहाँ से हम राउंड ऑफ का लेजर क्रिएट करते हैं, यानी हमको यहाँ पर राउंड ऑफ का लेजर लगाना होगा। तो यहाँ से मैंने अल्ट सी कर दिया और राउंड ऑफ का लेजर क्रिएट करता हूँ। तो मैंने राउंड ऑफ का लेजर यहाँ पर क्रिएट करने जा रहा हूँ, है ना। इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस ग्रुप के अंतर्गत इसको रख दिया और यहाँ पर आए इस जीएसटी एप्लीकेबल को मैंने not applicable किया और इस तरह से क्या किया मैंने इस लेजर को क्रिएट कर लिया, जिस तरह से कि नॉर्मल आप राउंड ऑफ का लेजर क्रिएट करते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पर कर्सर रुक रहा है इस जगह पर, है ना, तो यहाँ पर मैं फिर से एंटर प्रेस करूंगा, इस जगह पर आऊंगा। तो ये बार बार मुझे करना पड़ेगा, कर्सर इस जगह पर आएगा और यहाँ पर कर्सर से मुझे कोई मतलब नहीं होगा, मुझे एंटर प्रेस करके फिर इस जगह पर आना होगा। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, मैनुअली इसको राउंड ऑफ करेंगे। मैनुअली राउंड ऑफ करेंगे तो 20 पैसे मुझे उसको हटाने हैं, तो यहाँ पर माइनस पॉइंट टू जीरो करूंगा और एंटर प्रेस कर दूंगा, तो ये देखिए तिरपन हज़ार छः सौ तीन रुपये हो गए, बीस पैसे यहाँ से घट गए। और यदि मुझे इसको एक रुपया बनाना होता तो मैं क्या करता, इसको एक रुपया बनाने के लिए मैं यहाँ पर बीस पैसे हैं तो अस्सी पैसे और मैं इसमें ऐड करता और पॉइंट एट जीरो लगाकर मैं इसको कर देता तिरपन हज़ार छः सौ चार रुपये। अब यहाँ पर जो भी कार्य मुझे करना पड़ रहा है दोस्तों वो मुझे मैनुअली करना पड़ रहा है, ठीक है ना। तो अभी हम क्या करते हैं कि आपको इस तरह की सेटिंग करना बताएंगे जिससे कि राउंड ऑफ का जब आप लेजर लगाएं तो राउंड ऑफ का लेजर लगाते समय ये जो राउंडिंग होना है अमाउंट, वो ऑटोमेटिक राउंडिंग हो जाए, आपको कुछ भी नहीं करना पड़े। तो कैसे करेंगे, तो यहाँ पर क्या करेंगे, मैं यहाँ पर Round Off का लेजर लगा देता हूँ। देखिए Round Off का लेजर जब आप क्रिएट करेंगे तो आपको कुछ अलग तरीके से उसको क्रिएट करना होगा। तो यहाँ पर मैं Round Off लेजर को कंट्रोल के साथ एंटर प्रेस करके ओपन कर लेता हूँ। मैं बना चुका था, अब इसमें मैं सेटिंग आपको करके दिखा रहा हूँ कि किस तरह से आप ऐसी सेटिंग करेंगे जिससे कि टोटल जो अमाउंट है वो अपने आप राउंडिंग हो जाए, आपको मैनुअली राउंडिंग नहीं करना पड़े, है ना। तो इसके लिए हम इस जगह पर आएंगे। यहाँ पर आने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, एक सेटिंग करनी होगी Round Off के लेजर में। और वो Round Off का लेजर मैंने यहाँ पर अल्ट्रेशन मोड में ओपन कर रखा है, है ना। क्या सेटिंग है चलिए वो जानते हैं। एंटर प्रेस किया, कहीं आपको कुछ नहीं करना है, आपको आना है इस जगह पर। यहाँ पर देखिए टाइप ऑफ लेजर में जब आपका कर्सर आएगा तो साइड में एक पॉपअप खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर है type of ledger not applicable, जो कि हमने अभी कर रखा था, ठीक है, है ना। अब इसको आपको करना है इनवॉइस राउंडिंग, क्योंकि आप इसको इनवॉइस राउंडिंग में यूज करेंगे, है ना, अमाउंट राउंडिंग में यूज करेंगे। तो यहाँ पर मैंने इनवॉइस राउंडिंग कर दिया, आपको इनवॉइस राउंडिंग कर देना है। और इस जगह जब आप आएंगे राउंडिंग मेथड, अब देखिए राउंडिंग मेथड में आपका कर्सर रुकेगा और यहाँ पर राउंडिंग मेथड में बाय डिफॉल्ट यहाँ पर नॉर्मल राउंडिंग आ गया और साइड में देखेंगे तो लिस्ट ऑफ राउंडिंग मेथड भी आ गया। यानी डाउनवर्ड राउंडिंग करना चाहते हैं आप अमाउंट को, नॉर्मल राउंडिंग करना चाहते हैं या अपवर्ड राउंडिंग करना चाहते हैं, है ना। तो इसमें नॉर्मल राउंडिंग ही चलता है। नॉर्मल राउंडिंग में क्या होता है दोस्तों कि जब एक पैसे से लेकर और 49 पैसे तक होंगे तो वो क्या करेगा, माइनस कर देगा। और 50 पैसे और उससे ज़्यादा पैसे होंगे, जैसे कि मान लीजिए 70 पैसे हैं, अमाउंट जो आता है आपका इनवॉइस वैल्यू, उसमें 70 पैसे हैं, तो नॉर्मल राउंडिंग आप करेंगे तो वो क्या करेगा, 30 पैसे उसमें ऐड करके और उसको एक रुपया बना देगा। 50 पैसे से लेकर और ऊपर जितने भी पैसे होंगे उनमें पैसा और ऐड करेगा और उसको एक रुपया बना देगा। उनचास पैसे और उससे एक रुपये, एक पैसे से लेकर उनचास पैसे तक होंगे तो उनको वो माइनस कर देगा। जैसे कि अमाउंट है मान लीजिए एक हज़ार बीस रुपये पैंतीस पैसे, तो वो पैंतीस पैसे उसमें माइनस कर देगा, यानी उनचास पैसे तक होंगे तो उसमें माइनस कर देगा और उसको राउंडिंग कर देगा अमाउंट को। पचास पैसे और उससे ज़्यादा होंगे तो उसको एक रुपया बना देगा, उसमें इतना पैसा और ऐड करके, ठीक है ना। तो नॉर्मल राउंडिंग इसमें चलता है, आपको नॉर्मल राउंडिंग ही करना है। आप चाहें तो डाउनवर्ड राउंडिंग और अपवर्ड राउंडिंग भी कर सकते हैं। डाउनवर्ड राउंडिंग में क्या करेंगे, जितने भी पैसे होंगे उसको वो माइनस ही करेगा। मान लीजिए अस्सी पैसे हैं तो उसको भी माइनस कर देगा, बीस पैसे हैं तो उसको भी माइनस कर देगा। और अपवर्ड राउंडिंग में क्या करेगा, उसको एक रुपया बनाएगा। बीस पैसे होंगे तो उसमें अस्सी पैसे और, और ऐड करके उसको एक रुपया बना देगा। एक पैसा होगा तो उसमें निन्यानवे पैसे, नाइन्टी नाइन पैसे और ऐड करके उसको एक रुपया बना देगा ना। तो नॉर्मल राउंडिंग इसमें चलता है। बाकी आप जैसा चाहें तो इसमें जो भी सेटिंग करना चाहें आप डाउनवर्ड या अपवर्ड की वो भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पर करूंगा नॉर्मल राउंडिंग और एंटर प्रेस कर दिया। अब हमसे पूछा जा रहा है कि राउंडिंग लिमिट क्या रखेंगे, है ना। तो मैं राउंडिंग लिमिट यहाँ पर एक रुपया रखूंगा, यानी एक रुपये के अंडर में राउंडिंग लिमिट हो जाए, ठीक है ना। जिससे क्या होगा, जो हमारा अमाउंट होगा रुपये वाला उसको ये छेड़ेगा नहीं, पैसा जो होगा उसी को छेड़ेगा और उसी में ये राउंडिंग करेगा, है ना। तो राउंडिंग लिमिट मैंने यहाँ पर कर दी एक रुपये, है ना। और इस तरह से मैंने क्या किया, इसमें सेटिंग करके और इस जगह पर आ गया। अब देखिए जहां पर मैंने Round Off का लेजर अब लगाऊंगा तो अब देखिए क्या होगा।
जैसे ही मैंने यहाँ पर Round Off का लेजर लगाया और एंटर प्रेस किया तो देखिए इसने अपने आप यहाँ पर माइनस बीस पैसे कर दिए, क्योंकि नॉर्मल राउंडिंग है और नॉर्मल राउंडिंग में जब हम देख रहे हैं तो यहाँ पर 20 पैसे आ रहे थे, है ना। तो 20 पैसे क्या करेगा, इसको माइनस करके और राउंडिंग कर देगा, है ना। तो यहाँ पर जैसे ही मैं Round Off का लेजर लगाऊंगा तो देखिए ये क्या करेगा, यहाँ पर 20 पैसे अपने आप माइनस कर देगा। इसके अलावा ये नहीं है कि यहाँ पर ये बाई डिफॉल्ट सेटिंग है वो कराएगी, आप चाहें तो इसमें माइनस एक रुपये बीस पैसा करना चाहे तो वो भी कर सकते हैं, दो रुपये बीस पैसे करना चाहें तो आप वो भी कर सकते हैं, है ना। तो ये नहीं है कि आपका बाई डिफॉल्ट जो आएगा वो आपने जो नॉर्मल राउंडिंग कर रखा है उसी के इफेक्ट के आधार पर आएगा, और आप इसमें चेंज करना चाहें तो चेंज करिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। अब मैं क्या करता हूँ, इसको यहाँ से हटा देता हूँ, ठीक है। अब इसने क्या किया, 20 पैसे थे तो 20 पैसे को माइनस कर दिया। अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, इसके अमाउंट में फेर करता हूँ जिससे कि आपको अच्छे से और भी समझ में आ जाए, है ना। अब मैं क्या कर देता हूँ, यहाँ पर ये अमाउंट हो गया। अब देखिए क्या हुआ है, यहाँ पर चवालीस पैसे आ रहे हैं, है ना, चवालीस पैसे आ रहे हैं, तो इसको भी माइनस करेगा, क्योंकि एक पैसे से लेकर उनचास पैसे तक जब आएगा तो उतना पैसे माइनस माइनस करके उसको अमाउंट को राउंडिंग कर देगा। अब यहाँ पर चवालीस पैसे राउंडिंग होने हैं, तो जैसे ही मैं Round Off का लेजर लगाऊंगा तो ये देखिए अपने आप चवालीस पैसे इसने माइनस कर दिए और इसको राउंडिंग कर दिया, ठीक है। अब एक और तरीका आपको बताते हैं, ठीक है। अब मैं इस जगह पर आ गया, अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा अमाउंट में और चेंजेस कर देता हूँ। अब मैं कर देता हूँ इसको अमाउंट को इस तरह से, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या हुआ, 68 पैसे आ गए। अब ये जो 68 पैसे हैं इसमें ये क्या करेगा, 32 पैसे यानी 0.32 पैसे और ऐड करके इसको एक रुपया बना देगा, क्योंकि नॉर्मल राउंडिंग है। तो 50 पैसे और उससे ज़्यादा जो पैसे आएंगे इसमें अमाउंट में, उसको वो उतने ही पैसे उसमें प्लस करके उसको एक रुपया बना देगा। अब देखिए 68 पैसे यहाँ पर हो रहा है, तिरपन हजार छह सौ सात रुपये अड़सठ पैसे, है ना। तो अड़सठ पैसे में ये बत्तीस पैसे और अपने आप ऐड कर देगा और उसको एक रुपया बना देगा। अब देखिए जैसे मैं यहाँ पर Round Off का लेजर लगाता हूँ, एंटर प्रेस करता हूँ, तो देखिए इसने बत्तीस पैसे अपने आप यहाँ पर ऐड कर दिए, तो आपको नहीं करना पड़ेगा। और जब आप बहुत सारी एंट्रीज करते हैं तो बार बार आपको Round Off लेजर लगाने के बाद यहाँ पर कर्सर भी रुकता है आपका, वो कर्सर भी रुकेगा, सीधे अमाउंट में आ जाएगा। इसके अलावा आपको बार बार ये देखना होगा कि कितने पैसे माइनस करने, कितने पैसे प्लस करने, मैनुअली आपको करना होगा, तो आपको कार्य करने में थोड़ा ज़्यादा समय लगेगा, डिस्टर्ब भी होगा आपको, है ना। तो आप इस तरह से Round Off लेजर कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों मैंने आपको बताया है कि ये नहीं है कि जो आपका इसमें आ गया वही आपको रखना है। जैसे कि परचेज वाउचर में जब आप एंट्री करने जाएंगे, है ना, और परचेज वाउचर में जब आप एंट्री करने जाएंगे तो वहां पर सामने वाले ने जैसा कर रखा है वो भी आप इसमें कर सकते हैं। जैसे कि मैं मान के चलता हूं यहाँ पर, ठीक है। अब मैं इसको लेजर को यहाँ से हटा देता हूं। अब देखिए यहाँ पर क्या है, छह सौ सात रुपये अड़सठ पैसे हैं, ठीक है ना, और सामने वाले ने सात रुपये अड़सठ पैसे माइनस किए। परचेज में एंट्री करने जा रहे हैं, वो तो अपने हाथ में नहीं रहता है, सेल्स में तो अपने हिसाब से हम करेंगे। परचेज में सामने वाले ने क्या किया, तिरपन हजार छह सौ सात रुपये अड़सठ पैसे थे, इसने सात रुपये अड़सठ पैसे इसमें माइनस कर दिए, तो हम भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं यहाँ पर Round Off का लेजर लगाऊंगा और यहाँ पर सात दशमलव छः आठ कर दूंगा, तो देखिए माइनस सेवन पॉइंट सिक्स एट, ठीक है, ये मैंने कर दिया। तो ये देखिए तिरपन हज़ार छः सौ रुपये भी हो गए। तो इस तरह से दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, Round Off का जो लेजर है उसको आप इस तरह से क्रिएट कर सकते हैं, और क्रिएट करने के बाद यहाँ पर ऑटोमेटिक आपका जो भी अमाउंट है वो राउंडिंग होता रहेगा, और राउंडिंग होने के बाद उस नॉर्मल जो राउंडिंग होकर आएगा उसको आप चेंज करना चाहते हो तो चेंज भी कर सकते हैं, जिस तरह से कि मैंने यहाँ पर चेंज कर दिया है ना। तो दोस्तों मैं समझता हूँ आज का टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, धन्यवाद।